हरियाणा में इस समय मैं हूँ, गांव कुसक बडोली, हरियाणा का एक छोटा सा गांव पलवल ज़िले का, जिसके एक युवा ने दुनिया में तहलका मचा दिया। 6 बार विश्व कीर्तिमान बनाए। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये अवार्ड की झड़ी लिख रही है, ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है। Golden book of world record में 8 बार नाम दर्ज इन्होंने अपना करवाया है। उसके अलावा Guinness book of world record के लिए भी अटेम्प्ट कर चुके हैं और अनेक अवार्ड इससे युवा ने जीते हैं। पहलवान देश में बहुत मिलेंगे मित्रों, अवार्ड भी खूब लोगों ने जीते होंगे, लेकिन केवल गव्य से यानी गौ माता की सेवा से, गौ माता की चीज़ों को सेवन करके इस तरह से शरीर बनाना। और देखिए हनुमान जी महाराज की गदा, विशाल गदा जो हर कोई उठा नहीं सकता, वो किस सहजता के साथ संजय ने उठा रखी है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये अलग अलग अटेम्प्ट हैं, जिसे पुशअप कहते हैं ना, जिसको हम वो करके एक एक घंटे में कितनी बार पूरे लगभग 10-10 हज़ार पुशअप करना किसी पहलवान के बस की बात नहीं होती। आप कुश्ती लड़ सकते हैं, वजन उठा सकते हैं, लेकिन ये सब करना और गौ भक्ति के साथ, ये संजय की सबसे बड़ी खासियत है। और ये देखिए एक छोटी गदा यहाँ पर भी है, ये भी काफ़ी भारी है। ये देखिए मुझे भी, मैं चूँकि हनुमान भक्त हूँ तो मुझे भी गर्व हो रहा है संजय के साथ <laughs> ये उठा के। हालांकि जो संजय ने उठा रखी है वो उठाना मेरे बस की बात नहीं है, क्योंकि मैं एक पत्रकार हूँ और संजय सिंह पहलवान है, और गर्व इस बात का है कि गौभक्त पहलवान है, ब्रह्मचारी है, सबसे बड़ी चीज़ है। संजय जो कि 1 घंटे से लगातार पुशअप लगा रहे हैं, मैं उनसे निवेदन करूंगा कि 3 मिनट के वीडियो में आप जितने अंदाज में पुशअप करते हैं वो सब दिखाएं हमारे दर्शकों को।
सभी भाइयों को जय गौ माता की, जय श्री राम, हृदय के साथ प्रणाम, चरण स्पर्श। और जो हमारी भारतीय संस्कृति है और जो हमसे बिछड़ती जा रही है, छूटती जा रही है, उसी पर लाखों करोड़ों युवाओं को चलाने का प्रयास हमारा और शिवनाथ तिवारी जी ने उठाया है और हम इसे बिल्कुल पूरा करेंगे अगर आप का आशीर्वाद हमारे साथ है। और मैं आपके सामने वो चीज़ करके दिखाऊंगा जो हमारे प्राचीन पहलवान और प्राचीन ऋषि मुनि करते थे। इससे आपको शक्ति मिलेगी, बल मिलेगा, सुंदरता मिलेगी, पवित्रता मिलेगी, गंदे कर्मों से दूर रहोगे और जीवन आपका हमेशा हमेशा के लिए प्रभु के चरणों में समर्पित हो जाएगा। ये हमारी सपाटे दंड थी, भारतीय देसी संस्कृति की सपाटे दंड, जिसे पूरे भारतवर्ष में, पूरी दुनिया में हर अखाड़े पर मारा जाता है।
जी जी जी।
इसमें भी पूरी पृथ्वी पर सबसे पहला रिकॉर्ड आपके ही भाई का है, gaubhakt sanjay singh pahlwan का। और 1 घंटे में 1500, 1 घंटे 20 मिनट में 1500, 1 घंटे में 1200, 1 घंटे 20 मिनट में 1501। और ये हमारे ये लोटी दंड थी,
गौ माता की शक्ति का साफ प्रदर्शन आप इस समय स्क्रीन पर देख रहे हैं। हरियाणा के कुसक बडोली गांव के पहलवान संजय सिंह का ब्रह्मचारी और परम गौभक्त, केवल गौ दुग्ध गौमूत्र का सेवन करते हैं और गौ माता के दुग्ध से बनी हुई चीज़ों का सेवन करके अपने शरीर को इतना मजबूत बना लिया है कि 5 विश्व कीर्तिमान बना चुके हैं। 40 डिग्री सेल्सियस तापमान में बिना पंखा चलाए ये एक्सरसाइज हो रही है, आप देख सकते हैं। और अंगने में आप देख रहे हैं पानी पानी हो गया है, पानी नहीं है पसीना है। ये जो आप देख रहे हैं ये संजय का पसीना है जो आप देख रहे हैं बह रहा है। इसके बारे में बताएं संजय भी जो आप देखे।
इसे ये है राममूर्ति दंड, और ये 1 मिनट में एक दंड लगती है, लेकिन समय के अभाव से जल्दी जल्दी करके दिखाइए, वरना ये 1 मिनट में एक दंड लगती है।
जी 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 जी
और ये ब्रह्मचारियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है।
जी
ये मोस्ट पुशअप थी, फुल पुशअप।
जी हाँ।
और किसी भी भाई को, बहन को पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में अगर ब्रह्मचर्य की शक्ति और नेचुरल तरीका से प्रत्यक्ष और प्रमाण में देखनी हो, गौमाता के आशीर्वाद की शक्ति देखनी हो, वीर बजरंगबली महाराज ब्रह्मचर्य के से उत्पन्न हनुमान जी की ताकत देखनी हो, और उनका आशीर्वाद, मेहंदीपुर बालाजी महाराज जी का आशीर्वाद देखना हो, गौ माता और गुरु की कृपा देखनी हो, प्रत्यक्ष और प्रमाण में मैं सभी से हाथ जोड़ता हूँ, एक बार मेरे गांव में जरूर आइए। गांव कोसक बड़ौली बैसलात पलवल हरियाणा। और अभी मैं एक महीने से यहीं पर हूँ और फिर मेरे एक महीने तक ब्रह्मचर्य शिविर चलेंगे, जिन्हों में मैं युवाओं को, माता बहनों को, नौजवान युवाओं को जो अपनी शक्ति से विभिन्न हो चुके हैं, भारतीय संस्कृति से दूर हो चुके हैं, जिनकी पवित्रता खो चुकी है और जिन्होंने माता पिता ने जिनको संस्कार नहीं दिए, उनको संस्कार देने का, उनमें ताकत भरने का और उन्हें भारतीय संस्कृति से जोड़ने का, गौ माता से जोड़ने का मैं काम करता हूँ।
दोपहर के 1 बजे हैं, 40 डिग्री सेल्सियस तापमान है और चिलचिलाती धूप में आप देख रहे हैं संजय सिंह पहलवान पुशअप कर रहे हैं। कुशक बडोली गांव के ये पहलवान 5 विश्व कीर्तिमान बना चुके हैं और पसीना पानी की तरह बह रहा है। ऐसा मेहनती पहलवान शायद आपने नहीं देखा होगा। और ये गौ माता की शक्ति है, गव्य सेवन करते हैं, गौ माता के दूध से बनी हुई चीज़ें और गौमूत्र का सेवन करते हैं संजय। देखिए कैसे पसीना बह रहा है। इस तरह के पुशअप आपने नहीं देखे होंगे और इन सब पुशअप में विश्व रिकॉर्ड हैं संजय सिंह पहलवान के नाम। हरियाणा के पलवल जिले के कुशक बडोली गांव के ये पहलवान पूरी तरह से ब्रह्मचारी है और केवल गव्य सेवन करते हैं।
संजय, बहुत बहुत स्वागत है आपका। थोड़ा सा आगे आ जाएं। बहुत अच्छा लग रहा है आपके साथ बातचीत करते हुए और ख़ासतौर से हनुमान जी महाराज की गदा आज जीवन में पहली बार उठाने का मौका आपने दिया है। क्या कहेंगे, ये सब भी कैसे हुआ आपके जीवन में, कैसे आया?
ये सब परम पिता परमेश्वर श्री गुरुदेव गोपाल मणि महाराज जी की कृपा से, जो मेरे गुरुजी है, मेरे ईश्वर है।
जी।
और मुझे लगता है प्रत्येक नौजवान के जीवन में गुरु का होना बहुत अनिवार्य है, लड़का हो, लड़की हो, नौजवान हो।
जी। जी। जी।
और आज जिस तरीका से चरित्रहीनता दुनिया में दिखाई देती है, उसका कारण यही है कि उनको अच्छे गुरु नहीं मिलते।
जी।
और मैं सौभाग्यशाली हूँ और वो इंसान सौभाग्यशाली है जिसे सच्चे, ईमानदार और गौभक्त गुरु मिलते हैं।
जी
मुझे परम पूज्य श्री गुरुदेव गोपाल मणि महाराज जी का सानिध्य प्राप्त होता है और हुआ है, और इनका नाम, भारत माता का नाम रोशन करना ये मेरा परम कर्तव्य
बिल्कुल। अच्छा, मैं सबसे बड़ा रिकॉर्ड क्या रहा है संजय आपका?
है। सबसे बड़ा रिकॉर्ड था 26 जुलाई गुरु पूर्णिमा के दिन 6 घंटे में 15,995 पुशअप्स, जो बाबा रामदेव का एक शिष्य था कुलदीप आर्य, उसके रिकॉर्ड को तोड़ा था।
जी। अच्छा, ये जो golden book of world record में आप कितनी बार अपना नाम दर्ज करा चुके हैं?
Golden book of world record में 5 बार दुनिया के सबसे बड़े विश्व रिकॉर्ड बना चुका हूँ। उसके बाद गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में ऑफिशियल अटैम्प्ट कर चुका हूँ।
बिल्कुल। अच्छा, उसमें भी आपको उम्मीद है अभी, क्योंकि अभी उनका अभी कुछ ही दिन पहले उसका अटेम्प्ट किया आपने।
हाँ, उन्हीं का अगर आपकी सबकी दया रही, कृपा रही, तो वो जल्द ही उसका पूरा प्रमाण पत्र और प्रमाण पत्र जरूर भेजेंगे।
बिल्कुल, हम हनुमान जी महाराज से एक कामना करते हैं कि हरियाणा का ये छोटे से गांव का ये गौभक्त पहलवान Guinness book of world record में नाम दर्ज करवाए। मैं आपको दिखाऊंगा इसी जगह पर जहां पर मैं खड़ा हूं, यहां पर उन्होंने Guinness book of world record के लिए ऑफिशियल अटेम्प्ट किया है। ये देखिए, 1 घंटे में 4295 पुशअप किए और ऑस्ट्रेलिया के विश्व कीर्तिमानधारी का रिकॉर्ड तोड़ा, William carton का रिकॉर्ड तोड़ा संजय सिंह पहलवान ने।
William Carlton.
सपाटे दंड बैठक यानी लीप स्टैंड में 1202 पुशअप किए, ये भी विश्व कीर्तिमान। और ये है 1 घंटे 16 मिनट में लगातार 1501 दंड बैठक का रिकॉर्ड है, ये भी विश्व रिकॉर्ड है, golden book of world record में दर्ज। और बिना रुके 2 घंटे 50 मिनट में 10,000 पुशअप का विश्व रिकॉर्ड संजय सिंह पहलवान के नाम है। चलिए, जो भारतीय रिकॉर्ड संजय सिंह पहलवान के नाम है, 2008 में राजस्थान बाल केसरी, 2009 में राजस्थान बाल केसरी, 2010 में उत्तर प्रदेश बाल केसरी, 2011 में ब्रिज केसरी, 2012 में ब्रिज केसरी, 2013 में मथुरा मंडल केसरी, 2014 में जयपुर केसरी, 2015 में ग्रामीण मंडल खेल योजना केसरी, 2016 में नेचुरल पहलवान अवार्ड राजस्थान, 2017 में natural body building award Rajasthan, 2018 में 6 वर्ल्ड रिकॉर्ड कीर्तिमान जो मैं आपको दिखा चुका हूं, और 2021 में strong man
The strong man world championship, world champion,
man championship ये अवार्ड इनको मिला है। गर्व है हमें संजय सिंह पहलवान पर। और ये सब कुछ गौ माता की कृपा से हैं। गौ माता के ही साहित्य पढ़ते हैं संजय सिंह। रामचरितमानस और धेनु मानस का पठन नित्य करते हैं और गोपाल मणि जी महाराज के द्वारा ये संजय सिंह को प्रदान की गई।
ये गुरुजी गोपाल मणि महाराज जी की लिखी।
अपने गुरुदेव का नित्य सुबह पूजन करते हैं, उसके बाद में तमाम कार्य करते हैं और ये उन्हीं की कृपा मानते हैं इतने अवार्ड। ये था हरियाणा के पलवल जिले के कुशक बडोली गांव से हमारा विशेष कार्यक्रम, जहां पर आज मैं देश के नामी पहलवान संजय सिंह पहलवान, जिसके नाम के आगे गोभक्त लगता है, ये जो बॉडी आप देख रहे हैं, ये जो गदा आप देख रहे हैं, जो अनेक अवार्ड के माध्यम से संजय सिंह ने जीती है, गौ भक्ति से जीती है, गौ माता के गव्य को सेवन करके, गौ दूध से बनी हुई चीज़ें, गौमूत्र का सेवन करके जीती है। और ये निश्चित रूप से प्रत्येक भारतीय के लिए गर्व की बात हो सकती है। बिल्कुल ब्रह्मचारी है, सात्विक चरित्र वाला एक युवा है जिस पे प्रत्येक भारतीय को गर्व है। और अब भगवान से हम कामना करते हैं कि इन्होंने ऑफिशियल अटेम्प्ट किया है Guinness book of world record में, जिसका रिजल्ट कुछ ही दिनों में आने वाला है। हम भगवान से, गौ माता से प्रार्थना करते हैं कि आपका नाम Guinness book of world record में दर्ज हो। ये मेरी भी SCN sujla के तमाम दर्शकों की तरफ से संजय सिंह पहलवान के लिए कामना है। SCN sujla के लिए मैं शिव कुमार तिवारी अपने सहयोगी विवेक तिवारी के साथ आप सबका धन्यवाद। नमस्कार, जय गौ माता।